आज हम सूजी उपमब बनाएंगे, उसके लिए हम कुछ सबजी ले लिए हैं पोड़ी सी मूंग की दाल ले लिए हैं, 5-6 काजू ले लिए हैं, पोड़ी सी मूंग फली ले लिए हैं, 4-5 पत्ता पालक का ले लिए हैं, किस्मिस ले लिए हैं, 8-10 दाने किस्मिस के हैं, उसे हम 2 टुकडो में कट लिए हैं, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा, मिठा भी नमकीन भी रहेगा, तो हम चलते हैं सूजी उपमा बनाने के लिए, अब सबसे पहले फ्राइपेन में हम घी डाल देंगे, घी को हम पिखलने देते हैं, घी पिखल गया है, गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे, इसमें हम मुंभली डाल देंगे, चना का दाल और हम अलग से निकाल के रख लेंगे इसे हम, बिल्कुल क्रंची कर लेंगे, आने में ये चिपचीपा न लगे, बिल्कुल धीमी आज पे इसी में हम सूजी भून लेंगे, सूजी को हम चलाते हुए धीमी आज पे 2-3 मिनट हम भून लेंगे, इसका हलका सा कलर सुनहरा कलर का तब तक इसे हम अच्छे से धीमी आज पे भूनेंगे, तेज आज पे भूनेंगे, सूजी मेरा जल जाएगा, तिसे बिल्कुल धीमी आज पे भूनेंगे, इतनी अच्छी तरह से आप सूजी को भूनेंगे, उतना अच्छा आपका उपमा बनेगा, सूजी को भूनते हुए किस्मिस को हलका सा सेंक लेंगे, इसे भूनना नहीं बस सेंक ना है, हलका सा इसे हम सेंक लेंगे, काजू भी थोड़ा क्रंची हो जाए, हलका सा जो नमी है काजू और किस्मिस में, किस्मिस को भी निकाल के रख लेते हैं, इस तरह से हमने मुँफली को भून के निकाल के रख काजू किसमिस को भी हम निकाल के रख लिए अब हम इसमें बटर डाल देते हैं और बटर से हम सब्जी को भूनेंगे बटर पीघल गया इसमें हम प्याज डाल देंगे बटर में हम प्याज डाल देंगे प्याज को बहुत अधिक भूनना नहीं है इसमें हम गोभी डाल कढ़ी पत्ता है कढ़ी पत्ता डाल देंगे और इससे हम चला लेंगे घी या बटर में बनाने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा उपमा का गोभी को एक मिट पकाने के बाद इसमें और जो मेरे पास हरी सबजिया है सब हम डाल देते हैं धिरे-धिरे करके गाजर डाल दें सिमला मिर्च है इसे भी डाल देंगे यह लसून का पत्ता है सर्दी के दिनों में मिलता है लसून का और प्याज का पत्ता इसे भी डाल देंगे फ्रेस ताजी मटर है इसे हम डाल देंगे और सब्जी को हम भून लेंगे एक साथ सब्जी सब्जियों को दो तीन बार भून बिचाइगा नमक डाल के हम इस प्रकार से चला लेंगे, रख़ेऩी बेंसे उब पर classy सबजी को हिखा नमक डाल के हम अच्छे से सारे सबजी को पका लेते हैं सब jus चुटकी हम कास्मी लाल मिर्च ढमन एक चुटकी गरम मसाला डाल देंगे, ऑड रसी कसुरी में ध nehmen you एक बारहन से अच्छे से मिला लेंगे हम इसे सूजी के नाप से एक कटोरी से कम इतना ही मेरा सूजी था इतना ही हम तीन कटोरी पानी इसमें डाल देंगे दो कटोरी और एक तीन कटोरी और गैस का आज हम तेज रखेंगे इसे हम धांक देते हैं धाकन से, जल्दी से इसमें एक उबाल आ जाए, धाकन अटागे देख लेते हैं, देखें सबजी में उबाला गया है, सबजी में हम भुना हुआ सूजी डाल देंगे, धीरे धीरे करके डालेंगे और मिलाएंगे, इस प्रकार से डालते रहेंगे और म के लिए निनके के लिए ढдंख करने pallet retention के लिए मिनके बार हटा करने लिह लेदे हैं। देखें कितना अच्छा प्रफेक्ट उप्मा बन के तयार है अब देख सकते हैं नीचे पूरा पानी सूजी तो ड़िया है और sytuल अच्छा बना हुआ है can पाणी है ने कम पानी छो जो टाल देंगे इसमें जो हम किसमिश डाले है उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आए गा मि ठा smoke owl लगेगा भागा टेस्ट वी बदल जाएग smo इस प्रकार से इसे हम मिला लेते हैं, अच्छे से, उपर से थोड़ा सा धनिया का पत्ता, थोड़ा सा पालक का पत्ता, उपर से थोड़ा सा घी डाल देंगे, और इसे भी हम मिला लेंगे, अच्छी तरह से इस प्रकार उपर नीचे करके, उपर से घी डालने से पूरा जो मे पूठी पसंद से खाएंगे, दिन भर जब बच्चे इसकुल से ठक के घर आते हैं, तो उस टाइम भी आप बना के दे, या सुबह नास्ते में बना के दे, ही कोई इस तरह का उपमा पसंद आएगा, आप इस तरह का उपमा जरूर बनाए, उपमा बन के तयार है, हम गैस बन क कर देते हैं, अब इसे हम एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं, अब आपको हम दिखाते हैं, देखे कितना अच्छा उपमा बन के तयार है, ये देखे, इस तरह से आप भी बहुत स्वाधिस और पॉस्ट्रीक उपमा बनाए, और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे च